Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर 32 विषय विज्ञान कक्षा 10 हमारे डेट 22 सितंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वर्कशीट में हम गोलीय दर्पण द्वारा प्रतिबिंब तथा दर्पण सूत्र के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, दर्पण सूत्र आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है। और कैसे हमने पिछली वर्कशीट में ये तो जान लिया था जो दर्पण होता है, गोलीय दर्पण होता है, वो क्या होता है, कितने प्रकार का होता है। अब हम सीखेंगे उसमें मान लीजिए आपको इमेज जो आपकी बनती है, प्रतिबिंब आपका बनता है, ठीक है, तस्वीर जो बनती है वो कैसे बनती है। ठीक है, उसके लिए सबसे पहले हमें कुछ नियम पढ़ने होते हैं, उन नियम का हमें ध्यान रखना है। तो आपकी किस तरीके से आप, आपको बनाना है वो, ठीक है, कैसे आपको पता लगेगा कैसी बनती है। तो देखो, जो कोई भी दो परावर्तित प्रकाश किरणों का प्रतिच्छेदन बिंदु बिंब के प्रतिबिंब की स्थिति देता है। ठीक है, मान लीजिए कोई भी आपकी प्रकाश की किरण है जहाँ पे वो काटती है, प्रतिच्छेद करती हैं, वहाँ से आपको पता लगता है कि प्रतिबिंब की स्थिति कहाँ है, कहाँ पर इमेज आपकी बनेगी। ठीक है, तो प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात करने के लिए इनमें से आपको निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रकाश किरणों को लिया जा सकता है। जैसे मुख्य अक्ष के समानांतर, जैसे ये है आपका मुख्य अक्ष, ये होता है ना, ये पोल है, ठीक है, ये क्या है, सी है, और ये क्या है आपका एफ है। तो यहाँ पे मुख्य अक्ष के समानांतर प्रकाश पे कोई भी आपकी जो रेखा है वो परावर्तन के बाद अवतल दर्पण के मुख्य फोकस से होकर गुजरेगी। कोई भी रेखा इसके पैरेलल है, ठीक है, इसके समानांतर है, तो वो कहाँ से गुजरेगी, इस पे से गुजरेगी, फोकस पे से गुजरेगी। ठीक है, और उत्तल दर्पण में, ये अवतल दर्पण की बात हो रही थी, उत्तल दर्पण में फोकस से जाती हुई प्रतीत होगी। ठीक है ना, उसके बाद है यहाँ पे अगर उल्टा हो, अवतल दर्पण के फोकस से जाने वाली, अगर आपकी जो प्रकाश है वो फोकस से गुजरेगी तो जो किरण है ना वो क्या होगी, प्रकाश के ये यहाँ पे इसके समानांतर होगी। देखो लिखा हुआ है, उसका उल्टा है सीधा सीधा। प्रकाश किरण या प्रकाश किरण जो उत्तल दर्पण की फोकस की ओर जाती है, परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समानांतर जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका अवतल दर्पण की वक्रता केंद्र से गुजरने वाली या उत्तल दर्पण की वक्रता केंद्र की दिशा में जाती हुई प्रकाश किरण परावर्तन के बाद उसी पथ पर वापस आ जाएगी। इन दो कंडीशन में क्या होगा, जहां से जाएगी उसी पथ से क्या हो जाएगी, वापस हो जाएगी। ठीक है, रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी। उसके बाद चौथा है आपका, अगर अवतल दर्पण या उत्तल दर्पण पर बिंदु P जो होता है, दर्पण का जो ध्रुव होता है, उसकी ओर या तिरछी आपतित प्रकाश किरण तिरछी परावर्तित होती है। ठीक है, क्या होगी वो, तिरछी ही आएगी। ये हो गई, ये नियम आपको ध्यान रखने थे। उसके बाद क्या है, ये तो हो गए जो आपका इमेज बनता है गोलीय दर्पण का प्रतिबिंब। अब जो गोलीय दर्पण अवतल और उत्तल, देखो वस्तु की विभिन्न स्थितियों के लिए रेखा चित्र और जो प्रतिबिंब आपको ये आपकी एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है पार्ट नंबर 10 में, वहाँ से आपको बनाने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्कशीट में नहीं दिए गए हैं लेकिन एग्जाम में ज़रूर आता है, तो इसलिए स्पेशली यहाँ पे लिखा हुआ ये आपको वहाँ से ज़रूर बना के देखने या प्रैक्टिस करने हैं। ठीक है, चलिए देखिए, अब वो तो हो गया हमारा गोलीय दर्पण का प्रतिबिंब। अब हमारा दर्पण सूत्र जो करना है वो ये होता है, वन बटे एफ किसके बराबर होता है, वन बटे वी प्लस वन बटे यू. तो यहाँ पे एफ वी यू ये सब क्या है, तो देखो जो वी है वो दर्पण के प्रतिबिंब की दूरी है, कि जो आपका प्रतिबिंब बन रहा है वो कहाँ बन रहा है उसकी दूरी कितनी है। यू क्या है आपका, दर्पण से बिंब की दूरी है, जो आपका ऑब्जेक्ट जिस चीज़ की प्रतिबिंब है या तस्वीर आप बना रहे हो, कुछ जो भी सामने रखा है, ठीक है, वो है यू और एफ़ क्या है आपकी फोकस दूरी, ठीक है। जो वक्रता त्रिज्या होती है ना, जो आर और फोकस दूरी में क्या संबंध होता है, जो आपका फोकस दूरी होता है वो वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। ये फॉर्मूला होता है आपका एफ़ का आर बटे दो, ये इंपॉर्टेंट है, इस पे भी एक मार्क में आपको क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी जो वर्कशीट है कंप्लीट होती है, नहीं थोड़ा सा एक और टॉपिक रह गया शायद, ये रह गया, हाँ, गोलीय दर्पण का आवर्धन रह गया। तो आवर्धन प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा बिंब की ऊंचाई का अनुपात होता है। जो आपकी ऊंचाई दी हुई है किस किस की, जो आवर्तन प्रतिबिंब की ऊंचाई है और बिंब की ऊंचाई है, ठीक है, ऑब्जेक्ट और जो इमेज है दोनों, उसकी उसका अनुपात m होता है। तो यहाँ पे जो आवर्धन m है उसका क्या फॉर्मूला हो जाएगा, प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे में बिंब की ऊंचाई h, या फिर आप बोल सकते हो m किसके बराबर है, माइनस ऑफ we बटे यू, और v और u हम यहाँ पे कर चुके हैं क्या होता है, दूर दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी और दर्पण से बिंब की दूरी। महत्वपूर्ण बिंदु क्या है इसमें, आपको यहाँ पे माइनस दिख रहा है, तो ये माइनस m का मान ऋणात्मक है, इसका मतलब प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा होगा, वास्तविक और उल्टा। और अगर m का मान धनात्मक है तो प्रतिबिंब आभासी व सीधा होगा। ये दो पॉइंट आपको ध्यान रखने। यह ऐसे क्वेश्चन आता है कि आपको वैल्यू दे देगा वी और यू की, आपको बताना है वो कैसी, जो m का मान देखकर आपको बताना है कि कैसी इमेज आपकी बनेगी, प्रतिबिंब बनेगा, वास्तविक, उल्टा, आभासी, सीधा, किस तरीके का, ठीक है। तो आप इस फॉर्मूले से बताओगे, क्लियर। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर्स पे। तो आज की वर्कशीट में सबसे पहले आपको अभ्यास प्रश्न प्रश्न में दिए हुए हैं सही और गलत। तो सबसे पहले है आपका, आपको विकल्प एमसीक्यूज दिए हुए हैं, चार विकल्प में से एक आपको सही छांटना है। पहला है मुख्य अक्ष के समानांतर प्रकाश किरण परावर्तन के बाद अवतल दर्पण के फोकस से होकर गुजरेगी, ठीक है। ये आपको सही और गलत बताने हैं, जो आपके एमसीक्यूज है वो इधर है, वो हम बाद में करेंगे, पहले ट्रू और फॉल्स कर लेते हैं, ठीक है, पहले प्रश्न में। तो बताओ जो मुख्य अक्ष के समानांतर प्रकाश की जो किरण जाती है वो परावर्तन के बाद क्या होती है, फोकस से गुजरती है। बिल्कुल अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया था कि जो समानांतर होती है इसे वो फोकस से होकर गुजरती है, तो ये क्या होगा, बिल्कुल सही होगा, ठीक है। तो यहाँ लिखोगे सही। दूसरा है अवतल दर्पण या उत्तल दर्पण पर बिंदु P दर्पण के ध्रुव पर तिरछी अपतीत किरण मुख्य अक्ष के समानांतर परावर्तित होती है। तो हमें यहाँ पे देखा था ये P, ये तो देखा था अपतीत किरण तिरछी, ये वाला पॉइंट तो हमने देखा था कि तिरछी अपतीत किरण होती है लेकिन समानांतर नहीं, ठीक है ना। तो समानांतर की वजह से ये क्या हो जाएगा आपका, यहाँ गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका सेकंड का गलत। तीसरा है अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र से गुजरने वाली या उत्तल दर्पण के वक्रता केंद्र की दिशा में निर्देशित किरण परावर्तन के बाद उसी पथ पर लौट जाती है। बिल्कुल ये था हमारा शायद तीसरा पॉइंट था जो हमने पढ़ा था कि वो क्या हो जाती है, जिस पथ से आई उसी पथ से वो गुजर जाती है। तो ये क्या हो जाएगा आपका सही। तो सही और गलत सिर्फ तीन ही क्वेश्चन थे आपके, पहले का है सही, दूसरा गलत और तीसरा भी क्या है सही। उसके बाद एक क्वेश्चन आपको दिया हुआ है प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो क्या कह रहा है कि यदि गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या आपको दे रखी है तो फोकस दूरी ज्ञात करो। अभी अभी मैंने बताया था वक्रता त्रिज्या और फोकस दूरी में संबंध क्या होता है, जो आपकी फोकस दूरी है वो वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, ये होती है ना। तो ये फॉर्मूला होता है, इस फॉर्मूले के अंदर इसने आर वक्रता त्रिज्या तो दे रखी है चालीस, ये दे रखा है चालीस, तो आर की जगह मैं क्या लिख दूंगी चालीस, तो चालीस बटे दो क्या होता है बीस सेंटीमीटर, तो बीस सेंटीमीटर आपका हो जाएगा, ठीक है, फोकस दूरी। ये हो गया आपका प्रश्न नंबर दो। आगे बढ़ते हैं हमारे प्रश्न नंबर तीन पर। प्रश्न नंबर तीन क्या कहता है, देखो प्रश्न नंबर तीन में आपको सही और गलत बताने हैं। तो पहला है तीसरा, अवतल दर्पण आभासी तथा आवर्धित प्रतिबिंब बना, बिंब की स्थिति होगा, बनाता है। बिंब की स्थिति कहाँ होगी? फोकस पर, फोकस और द्रव के बीच, फोकस और वक्रता केंद्र के बीच, और या फिर वक्रता केंद्र से परे। तो क्या आंसर होगा? फोकस और द्रव के बीच होगा। ये मैं आपको वर्चुअल में बता रही हूँ, ठीक है ना, वर्चुअल प्रतिबिंब जो आपका बनता है, एक तो रियल होता है और एक आभासी होता है। तो आभासी में जो फोकस और द्रव उसकी केस में बता रही हूँ, तो यहाँ पे क्या होगा आपका बी आंसर होगा, फोकस और द्रव के बीच, ठीक है। तो चौथा प्रश्न है प्रतिबिंब की स्थिति, अदरवाइज इसका सी भी हो सकता है, बट इसमें बी ही लिख लेना, ठीक है। प्रतिबिंब की स्थिति सी पर तथा बिंब के समान आकार की है, बिंब की स्थिति होगी। तो आपको पता है जो प्रतिबिंब की स्थिति मान लीजिए सी पर होगी और बिंब के समान है, तो जो समान बिंब कब बनता है, बिंब और प्रतिबिंब समान कब होते हैं, जब आपका वक्रता केंद्र पर होते हैं, ठीक है ना। बिंब की स्थिति कहाँ होती है, वक्रता केंद्र पर। तो चार ऑप्शन है, फोकस पर, फोकस और द्रव के बीच, फोकस और वक्रता केंद्र के बीच, या फिर वक्रता केंद्र के बीच। तो कौन सा ऑप्शन सही रहेगा? डी ऑप्शन जो है हमारा ये सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है पांचवा प्रश्न आपका, एक वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा डैश होता है, कैसा होता है एक वास्तविक प्रतिबिंब? और एक मिनट ये इस, हाँ जी चलिए, एक वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा कैसा होता है, सीधा, उल्टा, सीधा या उल्टा, या कोई भी नहीं, क्या होगा? तो ये हमारी जो वर्कशीट है यहाँ पे कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई है। ये पांच प्रश्न आपको दिए गए थे। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.